Welcome to HM classes. HM classes के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज सभी के लिए गुड न्यूज़ है, यूजीसी न्यू रेगुलेशन है जो कि जुड़ा हुआ है RPSC ASSISTANT PROFESSOR RECRUITMENT 2023 से। जैसे कि आप जानते हैं कि 1952 असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसीज आरपीएससी के माध्यम से आने वाली है और ये जो रेगुलेशन है वो आप सभी कैंडिडेट के लिए बहुत प्रॉफिटेबल होने जा रहा है। ये रेगुलेशन जुड़ा हुआ है PG-Previous में, यानी पोस्ट ग्रेजुएशन आप कर रहे हैं और उसके दौरान अगर आपका NET Qualified हो जाता है तो वो जो ई सर्टिफिकेट है वो मान्य होगा या नहीं, इससे जुड़ा हुआ ऑफिशियल नोटिफिकेशन हम देखने जा रहे हैं। चलिए हम आगे बढ़े। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ शेयर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए फॉर ऑल नोटिफिकेशन। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, RPSC ASSISTANT PROFESSOR 2020 में जो रिक्रूटमेंट हुए थे, उस रिक्रूटमेंट के दौरान जिन भी कैंडिडेट, जो भी कैंडिडेट जो रिटर्न क्वालिफाई हुए थे और रिटर्न क्वालिफाई में जब उन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए अपने डॉक्यूमेंट आरपीएससी में सबमिट करवाए तो कई कैंडिडेट को एक नोटिस आया आरपीएससी के द्वारा और उस नोटिस में ये लिखा हुआ था कि आपकी जो NET है वो प्रीवियस के दौरान हुई है और जबकि उस NET के सर्टिफिकेट में जो डेट दी हुई है 2 साल की, उस दौरान NET होने के बावजूद भी आरपीएससी के द्वारा उन सभी कैंडिडेट को इंटरव्यू में सम्मिलित नहीं होने दिया गया था, जो कि बहुत ही चिंता का विषय था, क्योंकि जो भी कैंडिडेट प्रीवियस में NET कर लेते हैं और जब उनका सर्टिफिकेट आता है तो उस रिज़ल्ट में जो डेट दी हुई होती है रिज़ल्ट की, उससे 2 साल के अंदर रेगुलेशन के यानी सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग 2 साल के अंदर आप उस पीजी को कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन आरपीएससी का कहना ये था कि आपका NET तभी हम वैलिड मानेंगे जब आपका PG-Previous कंप्लीट हुआ हो और आप फाइनल में अपीयर्ड हो और फिर आपकी NET हुई हो। तो इस कारण काफ़ी कैंडिडेट को निकाल दिया था और सारे कैंडिडेट ने, जो भी कैंडिडेट निकल गए थे इंटरव्यू से बाहर, ये उन्नीस सौ बावन असिस्टेंट प्रोफेसर रिक्रूटमेंट से जुड़ा हुआ इसलिए भी है क्योंकि उन सभी कैंडिडेट और जो वर्तमान में जो भी पीजी कर रहे हैं उनके लिए भी ये फ़ायदेमंद है। वो इसलिए फ़ायदेमंद है कि अगर आप प्रीवियस में ही पीजी NET अप्लाई करते हो और आपका NET हो जाता है तो NET और प्रीवियस में होते हुए आप आरपीएससी की जो रिक्रूटमेंट आने वाली है 2023 की अभी उसमें आप अप्लाई कर सकते हो। यानी कहने का मतलब है आप पीजी भी अभी क्लियर नहीं हो, अगर आप NET भी अगर क्लियर नहीं हो तो भी आप RPSC ASSISTANT PROFESSOR में अप्लाई कर सकते हो। वो कैसे, मैं आपको ये बता रहा हूँ। आप प्रीवियस में एंटर हो जाइए, NET के लिए अप्लाई कीजिए और RPSC ASSISTANT PROFESSOR में भी अप्लाई कीजिए। NET में आप अप्लाई कीजिए अपीयरिंग में, और जो कि अब वैलिड है वो मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन पढ़ा देता हूँ पूरा। और उसके साथ ही आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी आप अप्लाई कीजिए, दोनों तीनों एक साथ कीजिए। और अगर आपकी मेहनत अच्छी तरह से आपने की और आप NET उसी दौरान किए, क्योंकि हर छः महीने में NET हो रही है, तो पीजी में आप एंटर होते ही अगर NET के लिए अप्लाई करते हो तो लगभग आपको इस वैकेंसी के लिए तीन से चार, तीन से चार बार चांस मिल जाएगा उस NET को क्लियर करने का। और उसी का RPSC ASSISTANT PROFESSOR भी आप क्लियर कर सकते हैं, क्योंकि नियम के अनुसार आरपीएससी के जब तक इंटरव्यू शुरू होंगे तब तक आप अपनी पीजी और अपनी NET क्लियर कर सकते हैं। तो आप सभी के लिए ये गुड न्यूज़ है कि जो भी पीजी में कैंडिडेट है वो NET भी कीजिए और RPSC असिस्टेंट के लिए अप्लाई भी कीजिए। अच्छी मेहनत की, अच्छे भाग्य ने साथ दिया तो आप, आ, कम ही एज में असिस्टेंट प्रोफेसर वो भी गवर्नमेंट कॉलेज में बन सकते हैं। चलिए मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो आया है वो दिखा देता हूँ। जैसे कि मैंने आपको इसके बैकग्राउंड, बैकग्राउंड की स्टोरी बता दी थी। रिसेंटली 2021 में काफ़ी कैंडिडेट को आरपीएससी ने ये कहकर निकाल दिया था कि आपने जो NET की है वो प्रीवियस के दौरान की है, जो कि वैलिड नहीं है, जबकि सर्टिफिकेट में दो साल के दिए होते हैं कि आप उसमें कर सकते हो, पर आरपीएससी ने डिनाई कर दिया कि हम इसको नहीं मानते हैं। तो सारे कैंडिडेट यूजीसी में एप्लीकेशन लगाई थी और यूजीसी ने आरपीएससी को और उस कैंडिडेट को ये लेटर भेजा है जिसमें बाकायदा लिखा हुआ है कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो वैलिड है, और ये पीडीएफ आपके सामने है। ये यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन का है, 13 जून 2022 का है, क्योंकि मेरे पास लेटेस्ट ही उस कैंडिडेट का भी एक नोटिस पड़ा हुआ है आरपीएससी का, जिसमें बताया जा रहा था कि you are not eligible because you have done your PG in, you have done your NET in post graduation previous year. इस तरीके का हवाला देकर उसे इंटरव्यू से हटा दिया था। जबकि अब जो रेगुलेशन ये दिखा रहा हूँ मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके दौरान आ, आप आरपीएससी के किसी भी, जैसे अगर अगर आरपीएससी आपको इस तरीके से बाहर निकालती है तो यूजीसी का ये रेगुलेशन है जिसको आप दिखा के आप एंटर हो सकते हो, या हाई कोर्ट में भी जाकर आरपीएससी के अगेंस्ट भी केस फाइल कर सकते हो।
अब ये देखिए, इसमें मिस संगीता छबरवाल को ये लेटर लिखा गया है, रेफरेंस दिया हुआ है सी एस आई, ये सी एस आई क्योंकि वो जो साइंस का सब्जेक्ट है जिसमें उस कैंडिडेट को बाहर निकाला था। इसमें लिखा हुआ है this is with the reference to your letter dated सात जून 2022 vide which you have informed UGC that you have been selected for the position of assistant professor through competitive examination which was conducted by Rajasthan Public Service Commission, Ajmer, Rajasthan. However, some candidates were not called for the interview on the ground that while appearing for national eligibility test, they had no completed the first year of their master degree. इसमें उस कैंडिडेट ने यूजीसी को ये बताया 7 जून 2022 को कि उन्हें इंटरव्यू में सम्मिलित नहीं होने दिया जा रहा है और आरपीएससी ये बोल रही है कि वो प्रीवियस ईयर में Net Qualified हुए हैं जिसके कारण उसकी NET का सर्टिफिकेट वैलिड नहीं है। फिर कह रहा है in the regard it is inform you that you the had qualified the joint CSIR UGC test conducted 18/6/2017 by Council of Scientific and Industrial Research with the roll number, the NET subject mathematical science under the OBC non-creamy category you had applied for the exam. इसमें एक हवाला दिया जा रहा है जिसमें इस तरीके का ही केस आया था और उस केस में उस कैंडिडेट को भी उन्होंने बाहर निकाल दिया था और फिर वो हाई कोर्ट गया था और हाई कोर्ट की तरफ से हाई कोर्ट जो हॉन लिखा हुआ है judgment of the honourable high court of Calcutta, Calcutta high court का हवाला दिया हुआ है जिसमें आ, कोर्ट ने ही हाई कोर्ट ने ही उनको इसके लिए एलिजिबल माना और अब ये कह रहे हैं कि इस तरीके से हम भी ये कह रहे हैं if they complete their master degree with requisite percentage of marks within a 2 year from the date of UGC NET result. यानी आपकी यूजीसी की NET की रिजल्ट जब आती है उससे 2 साल के अंदर आपकी पीजी हो जाती है तो आप वैलिड हो, उसमें साफ दिया हुआ है। UGC had taken a policy decision to modify its eligibility condition for the future UGC NET and apply the revised eligibility condition for UGC. इसमें साफ दिया हुआ है कि यूजीसी ने अब नया पॉलिसी, नई पॉलिसी डिसीजन किया है और मॉडिफाई किया है जिसमें साफ कर दिया गया था इस डिसीजन के बाद कि जो भी कैंडिडेट रिजल्ट के 2 साल के अंदर अपनी पीजी कंप्लीट करते हैं उनकी NET है ना, वो NET एलिजिबल है, आप इस तरीके से उनको निकाल नहीं सकते हो। ये सब्जेक्ट सीएसआईआर का था इसलिए ये लेटर सीएसआईआर से जुड़ा हुआ है, जबकि इसके अंदर साफ दिया हुआ है यूजीसी NET। तो यूजीसी NET और जॉइंट सीएसआईआर बात एक ही है, तो आप इस में आप कंफ्यूज मत होना।
तो इसमें इस लेटर में साफ कर दिया गया यूजीसी की तरफ से, जो भी कैंडिडेट पहले या अभी या किसी भी समय उस जो डेट उसके सर्टिफिकेट में दी हुई है, जो कि रिजल्ट से दो साल की दी होती है, उस दो साल के अंदर आपकी पीजी कंप्लीट होती है तो आप मतलब एलिजिबल हो। और बाकायदे अगर आरपीसी आपको, जैसे कि आप अभी जैसे मैं आप कह रहा हूँ कि आप प्रीवियस भी कीजिए और उसके साथ नेट भी कीजिए और आरपीसी का भी फाइल कीजिए, इस तरीके से आप करते हो, आपकी पीजी कंप्लीट हो जाती है अकॉर्डिंग टू नॉर्म्स 55% के साथ, और उसका नेट भी आपका 55, पीजी में 55, मोर देन 55 हो, नेट हो जाता है और आरपीसी रिटर्न भी कर लेते हो, तो आपका इंटरव्यू कॉल आएगा इस बार, क्योंकि इसकी एक कॉपी आप देखिए, copy to for information only the secretary Rajasthan Public Service Commission Ghughra Ghati Jaipur road Ajmer, उनकी एक कॉपी बाकायदे आपके आ, राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन को भी गई थी। तो आप के लिए ये तो बहुत अच्छी बात है कि आपको इस तरीके की अब बाउंडेशंस नहीं देखनी पड़ेगी कि आपकी पीजी जो है और नेट PG-Previous में है और आप एलिजिबल नहीं है। आपकी डेट अगर जो लिखी हुई है सर्टिफिकेट में उससे पहले पहले पीजी है आपकी, भले एक दिन या दो दिन या कुछ भी हो, उससे पहले दो साल के अंदर आपने पीजी कर ली है तो आप एलिजिबल हैं। और ये जो लेटर है ये यूजीसी की तरफ से ही है और बाकायदा ये पर्सनल लेटर था एक उनको, और गवर्नमेंट नेट ब्यूरो को भी ये इसकी कॉपी गई हुई है यूजीसी की तरफ से। उस कैंडिडेट ने जो उन्होंने कंप्लेन की थी आरपीसी के विरुद्ध उसको भी गई है और इसकी ये कॉपी आई है, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट अभी वाली जो वैकेंसी थी उसमें कंफ्यूज थे क्योंकि उनको निकाल दिया गया था। लेकिन जिस भी कैंडिडेट ने इस तरीके का स्टेप उठाया और यूजी, यूजीसी को इन्फॉर्म किया और यूजीसी ने इस तरीके का लेटर आरपीसी को भी भेज दिया है, तो आने वाले समय में लिए सबको, आ, सबके लिए फ़ायदेमंद होगा। और इस तरीके का अगर आरपीसी आपको बाहर निकाल देती है तो बाकायदे आप राजस्थान हाई कोर्ट में भी आरपीसी के इस डिसीजन को चैलेंज कर सकते हैं और आपका हंड्रेड परसेंट इंटरव्यू लिया जाएगा। वैसे तो आरपीसी को खुद से ही इसको एक्सेप्ट करके सभी के लिए ऐसी नेट का सर्टिफिकेट वैलिड मानना चाहिए, क्योंकि ये यूजीसी की तरफ से ही फरमान दिया हुआ है। चलिए इससे जुड़ा हुआ जो भी आप सबका एक ही क्वेश्चन आता है कि वैकेंसी कब आएगी, तो जैसे ये वैकेंसी और इससे एग्ज़ाम कब होगी, तो ये वैकेंसी और इसके एग्ज़ाम जब भी ये वैकेंसी आएगी और उसके बाद ही डिसाइड हो सकता है कि इसके एग्ज़ाम कब होने वाले हैं। जैसे ही नया अपडेट आएगा तो मैं आपको सूचित कर दूंगा। चैनल पर नया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.